दोस्तों, नवरात्रि आते ही पूरे देश में उत्साह व उमंग का माहौल होता है, एक उत्सव जैसा हो जाता है, क्योंकि भारतवर्ष में ही नहीं बल्कि भारत के बाहर भी अनेकों स्थानों पर माता रानी को पूजने वाले व्यक्ति, माता रानी में आस्था रखने वाले व्यक्ति अवश्य ही मिल जाते हैं। हर कोई व्यक्ति जो अपने जीवन में सुख, शांति और ऐश्वर्य की प्राप्ति करना चाहता है, उसे माता रानी के इन नौ दिनों में यानी कि नवरात्रि के दौरान पूजा अर्चना अवश्य करनी चाहिए। माता रानी के सातवें स्वरूप के रूप में यानी कि माता रानी के नवरात्रों के सातवें दिन माँ कालरात्रि का पूजन किया जाता है। माँ दुर्गा जी की सातवीं शक्ति कालरात्रि के नाम से जानी जाती है। माँ कालरात्रि के पूरे शरीर का रंग एक अंधकार की तरह है, इसीलिए शरीर काला रहता है। इनके सिर के बाल हमेशा खुले रहते हैं। गले में विद्युत की तरह चमकने वाली माला है। इनके तीन नेत्र हैं। ये तीनों नेत्रों ब्रह्मांड के सदृश गोल हैं। इनके विद्युत के समान चमकीली किरणों से निश्चित होती रहती है। मां की नासिका के श्वास प्रयास से अग्नि की भयंकर ज्वालाएं निकलती रहती हैं। इनका वाहन गंधर्व है। ये ऊपर उठे हुए दाहिने हाथ की वर मुद्रा से सभी को वर प्रदान करती हैं। दाहिने हाथ का निचले वाला हाथ अभय मुद्रा में है। बाईं तरफ के ऊपर वाले हाथ में लोहे का कांटा तथा निचले वाले हाथ में खड़ग है। मां कालरात्रि का स्वरूप देखने में अत्यंत भयानक है, लेकिन ये सदैव शुभ फल देने वाली ही माता है। इसी कारण इनका एक नाम शुभमकारी भी है। अतः इनके भक्तों को किसी भी प्रकार की भयभीत होने की कोई भी जरूरत नहीं है। मां सप्तशती के पाठ में सप्तशती पूजा के दिन तंत्र साधना करने वाले साधक आधी रात में देवी की तांत्रिक विधि से पूजा करते हैं। वहीं सात्विक दृष्टि से देखा जाए तो माता रानी के सातवें स्वरूप मां कालरात्रि की पूजा कलश को प्रणाम करने से शुरू होती है। वह लाल रंग के पुष्प चढ़ा करके संपन्न होती है। मां कालरात्रि के पूजा से भक्तों को दुश्मनों से सब प्रकार से मुक्ति मिल जाती है। इस बात का वरदान भी मिलता है। साथ ही दुश्मनों ने जब आपको पूरी तरह से घेर लिया हो, हर ओर विरोधी नजर आए, तो ऐसे में आपको माता कालरात्रि की पूजा अवश्य करनी चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से हर तरफ की शत्रु बाधा से मुक्ति मिल जाती है। साथ ही यदि आप किसी विशेष मनोकामना को पूर्ण करवाना चाहते हैं तो आपको मां कालरात्रि की पूजा अवश्य करनी चाहिए। वे कुछ छोटे मोटे उपाय व क्रिया करने से आप अपनी हर एक मनोकामना को तो पूर्ण कर ही सकते हैं, साथ ही अपनी हर प्रकार की बाधाओं से भी मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए बेहद ही जबरदस्त उपाय लेकर आए हैं, जिसे अगर आप कर लेते हैं तो आपकी हर एक मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी। तो आइए जानते हैं कौन सा है वो उपाय। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दो चीजों के बारे में बताएंगे जो कि अगर आप स्वयं माता को चढ़ा देते हैं तो आपके घर में सभी प्रकार की सुख सुविधाएं अपने आप ही आ जाती है। घर सदैव धन धान्य से भरा रहता है, सुख समृद्धि, पैसा, गाड़ी, बंगला सब कुछ आपके पास हो जाता है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में व तंत्र शास्त्र में ऐसे बहुत से उपायों के बारे में वर्णन मिलता है जिन्हें यदि कोई निर्धन से निर्धन व्यक्ति भी कर ले तो वह देखते ही देखते अमीर बन जाता है। इसीलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बहुत ही खास रूप से हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसी चीजों के बारे में जिन्हें अगर आप माता रानी को भेंट कर देते हैं तो स्वयं माता रानी आपके सभी मनवांछित इच्छाओं को पूर्ण कर देती हैं। तो दोस्तों, ऐसी वीडियो अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए लाता रहूं तो आप हमारे इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप इसे सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन में खुशियां ला सकते हैं और जी सकते हैं एक खुशी भरा जीवन। तो अब हम बात करते हैं आज की इस वीडियो के बारे में। दोस्तों, माता लक्ष्मी को सभी चौसठ कलाओं से युक्त बताया गया है और माता रानी को कहा जाता है कि सभी प्रकार के सोलह श्रृंगार बहुत ही पसंद पसंद होते हैं और उसमें सबसे ज्यादा एक स्त्री को पसंद होता है अपना मंगलसूत्र। जी हाँ दोस्तों, मंगलसूत्र और सुहाग की निशानी सिंदूर सबसे ज्यादा पसंद होती है। इसीलिए आपको अपने घर के नजदीक किसी भी लक्ष्मी के मंदिर में आपको यह उपाय करना है। इसके लिए आपको करना केवल इतना है कि आप मंगलसूत्र पर थोड़ा सा सिंदूर लगाकर अपने घर के नजदीक या फिर अपने ही घर में मौजूद माता लक्ष्मी के चरणों में इसे समर्पित कर देना है। अगर आपको कहीं भी माता लक्ष्मी का मंदिर ना मिले तो आप किसी भी माता को, माँ दुर्गा, माँ सरस्वती या किन्हीं भी माता के चरणों में आप इसे भेंट कर सकते हैं। लेकिन ऐसा होना मुश्किल है कि आपके आसपास आपको माता लक्ष्मी का मंदिर ना मिले या फिर आपके घर में ही माता लक्ष्मी की तस्वीर या फोटो ना हो। अगर आप चाहें तो आप माता लक्ष्मी की तस्वीर या फिर मूर्ति अपने घर में ला सकते हैं, उसके बाद आप इस उपाय को भी कर सकते हैं। बस आपको ये दो चीजें भेंट करते वक्त अपने मन में जो भी आपकी परेशानी चल रही है, जिस प्रकार से एक बार के लिए मान लीजिए कि आपके घर में धन संबंधी समस्या चल रही है, सुहाग संबंधी समस्या चल रही है या फिर ग्रह कलेश आदि जैसी समस्या चल रही है, तो एक बार आपको हाथ जोड़ करके माता रानी से अपनी सभी प्रकार की समस्याएं जो भी है उन्हें कहते हुए आप एक बार उन्हें दूर करने की प्रार्थना करें और इन दोनों चीजों को आप भेंट स्वरूप माता माता लक्ष्मी के और माता रानी के चरणों में आप एक बार इसे समर्पित कर दीजिए। बस देखते ही देखते पलक झपकते ही आपकी सभी समस्याओं का अंत स्वयं माता रानी कर देती हैं। दोस्तों, खास तौर पर यह उपाय स्त्रियों के द्वारा किया जाता है और अपने घर में धन बरसाने के लिए सर्वश्रेष्ठ इस उपाय को माना जाता है। अगर आप अपने घर में धन लाने की इच्छा को रखते हैं तो आपके लिए उपाय रामबाण अस्त्र के लिए काम करेगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी।